जय हिंद दोस्तों, आज के वीडियो में सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप लोगों का अकाउंट सैलरी अकाउंट है और अगर आप लोग कहीं किसी कंपनी में जॉब नहीं कर रहे हो, आप लोगों ने कंपनी छोड़ दी है, तो आप लोग को, आप लोगों का जो अकाउंट है वो सैलरी अकाउंट से कन्वर्ट हो जाता है आपके सेविंग अकाउंट में। दोस्तों, चाहे कौन सा भी बैंक हो, Private bank में एक्सिस बैंक हो, एचडीएफसी बैंक हो, आईसीआईसीआई बैंक हो, इनका एक रूल होता है कि अगर आप लोग ने आपका अगर सैलरी नहीं आ रहा है बैंक में, उस अकाउंट में दिए गए अकाउंट में, तो आप लोगों का जो सैलरी सैलरी अकाउंट होता है वो सेविंग अकाउंट में तीन महीने के अंदर ऑटोमेटिक हो जाता है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने टाइम पे इसे बंद नहीं करते तो आप लोगों को चार्जेस लगता है। चार्जेस दोस्तों लोग का आपको कम से कम छः सौ रुपये, पाँच सौ रुपये चार्जेस लगेगा, वो भी हर महीना। दोस्तों, मुझे भी लग चुका है, मैंने भी, मेरा भी Private bank में था से, सैलरी अकाउंट, तो मैंने ध्यान नहीं दिया और वो ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो गया सेविंग में। और कुछ छः महीने के बाद जब मैंने जॉब पे लगा दूसरे बैंक में, सो मेरा वहाँ पे सैलरी सैलरी आता था, वहाँ पे सैलरी दोस्तों आता था। बट क्या हो गया कि आ, जैसे कि आ, मैं दूसरे कंपनी में था और मेरा जो फॉर्म लगा होता वो लगा था, यानी कि अगर मैं एक्सिस बैंक में काम कर रहा हूँ और एक्सिस बैंक का उसमें लेटर लगा होता है, लगा लगा होता है कि इसका जो पैसा आने वाला है वो एक्सिस बैंक के थ्रू आएगा। अगर आप दोस्तों किसी दूसरी कंपनी में जाते हो काम करने के लिए और फिर आप लोगों को फिर एक लेटर बनाना पड़ेगा या फिर अपना डॉक्यूमेंट जाके बैंक में जाके सबमिट करना पड़ेगा कि अभी मुझे एक्सिस बैंक से ना आके मुझे आएगा दूसरे कंपनी से सैलरी। तो आप लोगों को ये चीज़ मेंशन करना पड़ेगा कि किस बैंक, किस कंपनी से आप लोगों को पैसा आ रहा है, किस बैंक, किस कंपनी से आपको सैलरी आ रही है। तो दोस्तों इसमें दो वो दो बात मैंने बताई आप लोगों को कि आप लोगों को क्या करना है कि जिस बैंक से, जिस कंपनी से सैलरी आ रही है आप लोगों को, उस कंपनी का आईडी कार्ड और आप लोग का एम्प्लॉय आईडी और एक लेटर देना पड़ता है कि इस कंपनी से मुझे सैलरी आने वाली है। और आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जब भी, भी आपका आप जॉब से छूट जाओगे और आप कहीं पे काम नहीं कर रहे तो प्राइवेट बैंकों में से आपको अपना अकाउंट क्लोज़ कर देना चाहिए, नहीं तो आप लोगों को दोस्तों हैवी चार्जेस लगेंगे। और दोस्तों ये चार्जेबल नॉन रिफंडेबल है, आप लोगों के पैसे दोस्तों आपके मेहनत के पैसे डूब जाएंगे इसमें, तो इस बात का ध्यान रखिए। दोस्तों ये आप लोगों को जब आप कोई भी बैंक में अकाउंट ओपन करते हैं, सैलरी अकाउंट ओपन करते हैं, तो इन बातों को आपको बताया जाता है। आप लोग फिर भी अगर इस बात को नज़र अंदाज कर देते हैं तो आप लोगों को ये फ्यूचर में लॉस हो सकता है बहुत बड़ा। तो दोस्तों आज के वीडियो से इतना ही। वीडियो हमारी पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।